Alright we back family, so how to prepare for Mega Mewtwo. आपको पता है Pokemon Go में इन फ्यूचर mega Mewtwo आएंगे, Mega Mewtwo X and Mega Mewtwo Y दोनों ही किलर होने वाले हैं। एंड मुझे बताने की जरूरत नहीं है लाइक कितनी एक्साइटिंग चीज होगी एंड काइंड ऑफ कितने एक्साइटेड ये सच में है पोकेमोन। ये mega Mewtwo कितने एक्साइटिंग हो सकते हैं वो तो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन आपके साथ यहाँ पर ये भी शेयर करूंगा कि कैसे हमें इसके लिए प्रिपेयर भी होना है। सो रिसेंट जो टाइम है Pokemon Go के अंदर the best time है अगर आपको प्रिपेयर होना है मेगास के लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम यहाँ पर स्टेट्स की बात कर लेंगे कुछ, then फिर हम चालू करेंगे कि कैसे हमें प्रिपेयर होना है इस टाइम का, हम कैसे यहाँ पर यूज कर सकते हैं एंड बेटर यूज कर सकते हैं। एनीवेज मैं स्टार्ट करता हूँ mega Mewtwo X and Y के यहाँ पर कुछ stats. So mega Mewtwo X की मैं बात करूँ, मैक्स सीपी की लेवल 50 पर, सो वो हो जाती है friends six thousand, six thousand one hundred thirty eight. And also अगर मैं अटैक डिफेंस स्टेमिना की बात करूँ, सो अटैक यहाँ पर 375, डिफेंस 202 एंड स्टेमिना 214। जैसा हमें पता है यहाँ पर Mewtwo का अटैक ज्यादा ही होगा। एंड अटैक अगर मैं बात करूं, अटैक के मामले में mega Mewtwo x की रैंक 4 है, जो वो काइंड ऑफ बहुत एक्साइटिंग एंड और वैसे fighting and psychic type Pokemon है। सो काइंड ऑफ इसकी जो वीकनेस एंड इसकी जो स्ट्रेंथ है वो भी थोड़ी बहुत चेंज होंगी अगर नॉर्मल Mewtwo से मैं कंपेयर करने जाऊंगा। एनीवेज mega Mewtwo Y की मैं बात करूं, सो ये एक प्योर साइकिक टाइप पोकेमोन से सेम एज it is यहाँ पर जो नॉर्मल Mewtwo की वीकनेस स्ट्रेंथ होंगी सेम यहाँ पर इसकी भी वही होंगी। मैक्स सीपी की लेवल 50 पर मैं बात करूं, सो 6343, yes guys Mega Mewtwo X से थोड़ा आगे ही है यहाँ पर। एंड ऑल्सो मैं बात करूँ अटैक की, सो अटैक 388 जो रैंक 3 होती है इसकी, and also defence 202 and stamina 214। So defence stamina almost almost same है आप सबके लिए। एंड अटैक की बात करूँ, सो अटैक आगे ही है mega Mewtwo x के कंपेयर में। एनीवेज यहाँ पर मैं बात कर लेता हूँ यहाँ पर कि कैसे अब आपको प्रिपेयर होना है, कैसे हमें यहाँ पर प्रिपेयर होना है मेगा म्यूटूज के लिए, क्योंकि आपको पता है बेस्ट होने वाले हैं। और यहाँ पर ये जो आते हैं, लीजिए यहाँ पर कि अभी रिसेंट कल यहाँ पर mega Mewtwo आने वाले हैं। सो आपके पास एटलीस्ट एक या दो तो Mewtwo ऐसे होने चाहिए जिन्हें आप यहाँ पर जस्ट मेगा में कन्वर्ट कर सके। सो वो एक काइंड ऑफ इंटरेस्टिंग होगा। अगर आपके पास अच्छा Mewtwo ही नहीं होगा सो क्या फायदा होगा आपको यहाँ पर mega Mewtwo, mega Mewtwo आ भी जाए, then फिर आप यहाँ पर उस समय फोकस करेंगे कि चलो अब मैं फोकस करता हूँ अच्छा Mewtwo गेट करने की, then फिर आप उसे मेगा में जस्ट कन्वर्ट करेंगे। लेकिन अगर आपके पास पहले से ही है, पहले से अगर आपको चांस मिल रहा है तो आप उसका जस्ट फायदा ले सकते हैं। सो अभी रेट्स में जून 16 टू जुलाई 1 आपके लिए रहेगा Mewtwo रेट्स में। एंड Mewtwo अगर रेट्स में रह रहा है इतने दिनों के बीच में, एटलीस्ट मैं ये तो बोल सकता हूँ कि आपको एक शाइनी तो मिलेगा ही, तो वो आपके लिए एक हो जाएगा कि हाँ आप shiny mega Mewtwo गेट कर सकते हैं। ऑल्सो आपके पास अगर एक 100 आईवी या फिर कहूँ तो बेटर आईवी 98 96 भी है आपके पास, वो भी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन होगा। और इतने दिनों में आप जितने Mewtwo कैच करेंगे, जैसे मैं बोल सकता हूँ एटलीस्ट आप यहाँ पर 20 टू 30 Mewtwo, ये मिनिमम की मैं बात करूँ, हाईएस्ट तो आपको पता है आप कितना जा सकते हैं, वो आप 40 50 60 तक भी जा सकते हैं, लेकिन मिनिमम ही अगर मैं रहूँ 20 टू 30 Mewtwo, तो आप इतने Mewtwo का क्या करेंगे, आपके पास कुछ खराब Mewtwo भी होंगे जिनकी आईवी बहुत बेकार भी होगी, तो आप उन्हें ट्रांसफर करने की जगह ट्रेड करना। ट्रेड करने से दो फायदे होंगे आपको, एक तो आपको गारंटेड एक्सेल कैंडी भी मिलेगी उस Mewtwo की जिसे आप ट्रेड करें, साथ ही साथ आप यहां पर अगर आपके चांसेस होते हैं तो आप लकी भी गेट कर सकते हैं, क्योंकि दिन की दो स्पेशल ट्रेड कर रहे हैं ना, अब दो स्पेशल ट्रेड अगर आप फ्रेंड के साथ कर रहे हैं Mewtwo की, मैं आपको बोलता हूं आप एटलीस्ट एक लकी Mewtwo तो गेट कर ही लेंगे, क्योंकि आप दिन की दो जो वो ट्रेड कर रहे होंगे बहुत ज़्यादा चांसेस आपके हाई होते जाएंगे डे बाय डे कि आप यहाँ पर गेट कर सकते lucky Mewtwo. And lucky Mewtwo means आपको एक अच्छी आईवी का Mewtwo भी मिल जाएगा, तो वो एक चांसेस है। ऑल्सो रेट्स के थ्रू आप ट्राई करने की आप उसकी कैंडीज ज़्यादा गेट कर सकें। एटलीस्ट आप यहाँ पर फाइव हंड्रेड सिक्स हंड्रेड कैंडीज तो रखना, क्योंकि Mewtwo आपको यहाँ पर पावर पावर अप भी करना होगा। एक्सेल कैंडीज पर भी फोकस करना, एटलीस्ट आपके पास थ्री हंड्रेड एक्सेल कैंडीज तो होनी चाहिए ताकि आप एक अपने अच्छे Mewtwo को लेवल फिफ्टी तक पावर अप कर सकें। एंड then फिर यहाँ पर mega Mewtwo जब आता है तो आप उसी Mewtwo को mega Mewtwo x या mega Mewtwo y में जस्ट कन्वर्ट करें, क्योंकि सिक्स थाउजेंड प्लस सीपी का वो होगा लेजेंडरी मेगा, तो आप उसे रेट्स में लेकर जाएंगे तो आप खुद सोचो कि आपके लिए कितना यहाँ पर यूजफुल रहेगा। सो ये काइंड ऑफ आपके लिए इंटरेस्टिंग है। एंड थ्री हंड्रेड एक्सएल के पर फोकस करना, आप चाहें तो उसके लिए यहाँ पर आप किसी मेगा को भी इवॉल्व कर सकते हैं, किसी या आप यहाँ पर मेगा स्लोब्रो को इवॉल्व कर सकते हैं Mega Mewtwo के रेट्स करते वक्त, या फिर कहूँ तो mega mega Latias and mega Latios को भी इवॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि वो एक साइकिक, क्योंकि वो साइकिक टाइप पोकेमॉन्स हैं। सो अगर आप उन्हें करते हैं और उसी समय आप रेड्स कर रहे होते हैं तो आपको XL candies and also candies आपको एक्स्ट्रा देखने को मिलेंगी उस Mewtwo की जिसकी आप रेड्स कर रहे होंगे। तो आप raid hour like in time पर आप ये चीज़ पर फोकस कर सकते हैं। एंड ऑल्सो यहाँ पर अच्छा Mewtwo गेट करने की, shiny Mewtwo गेट करने की कोशिश भी कर सकते हैं, जो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा जब Mega Mewtwo आएंगे, जब mega Mewtwo X and Y यहाँ पर रिलीज करेंगे। मान लीजिए एक्स भी करता है, mega Mewtwo x release करता है Pokemon Go, तो आपके पास एटलीस्ट यहाँ पर एक Mega Mewtwo, आपके पास एटलीस्ट एक Mewtwo होगा जिसे आप उस टाइम पर जस्ट मेगा में कन्वर्ट करें, तो वो आपके लिए बहुत यूजफुल होगा। सो या ये टाइम बहुत अच्छा है प्रिपेयर होने के लिए। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मैं आपका weback मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए weback फैमिली को weback की तरफ से। बाय।